Hello Dosto, उम्मीद करता हूं आप डिस्ट्रैक्शन से बचे हुए हैं। तो इस वीडियो में काफी सारे कमेंट आए थे GROUP-D को लेके, हालांकि GROUP-D में एक्सटेंशन पीरियड को लेके काफी सारे कमेंट थे, तो इस वीडियो में वो डिस्कस करूंगा मैं। तो एक्सटेंशन पे जाने से पहले एक चीज मैं डिस्कस कर देता हूं। देखो, आपकी ज्वाइनिंग स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। अगर आपके पास अभी कॉल मैसेजेस नहीं आए हैं तो आपको पैनिक करने की जरूरत नहीं है, जल्द ही आपके पास भी कॉल मैसेजेस आ जाएंगे, ठीक है। यानी आपकी ज्वाइनिंग हो चुकी है। ज्वाइनिंग का मतलब है कि अभी आपको रेगुलर बेसिस पे जाना पड़ेगा। इसका मतलब है कि आपकी salary स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। जिन बच्चों को ये डाउट था, तो अब ये डिपार्टमेंट पे वेरी करेगा कि वो कहां से आपकी salary काउंट करती है, ठीक है। आपकी salary अप्रैल से या मार्च से काउंट करती है, ठीक है, या फिर अभी मई से जैसे कि आप ज्वाइन करोगे तब से काउंट करती है। ये सारे डिपेंड करेगा अभी उनका क्या डिसीजन रहता है डिपार्टमेंट का, ठीक है। तो क्या है कि अभी प्रोसेस क्या है, जिनके पास भी कॉल या मैसेजेस या लिस्ट में नाम है किसी का, ठीक है, या कॉल मैसेजेस आए हैं, उनकी ज्वाइन करवाई जा रही है वहां पे रिपोर्ट करवा के, और अभी तक उनको वर्क नहीं दिया गया है, ठीक है। वर्क देना डिपेंड करेगा, वो हो सकता है इलेक्शन ड्यूटी भी मिल जाए या और कोई वर्क हो जाए, क्योंकि डीसी ऑफिस में बहुत सारी पोस्टें वैकेंट पड़ी हैं। तो आपको वेरी करता नेचर जगह टू जगह कि आपको कैसा वर्क दिया जाए, वर्क लोड के अकॉर्डिंग, ठीक है ना। तो आपको ये सारी चीजें अभी प्रोवाइड करी जा सकती हैं, ठीक है। कहने का मतलब है कि अभी आपको ऐसा फील होने लगेगा कि आप एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, आप ड्यूटी पे जाने लगे हैं। अब आप घर बैठे वो फीलिंग नहीं आएगी आपको कि कब ज्वाइनिंग होगी। उस हेक्टिक बर्डन से जो मेंटल प्रेशर था, मेंटल टॉर्चर था, अब उस, उससे आपको फ्रीडम मिलेगी। आप एक रेगुलर एम्प्लॉय की तरह, गवर्नमेंट एम्प्लॉय की तरह ड्यूटी पे जाने लग जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा देखो, जो जिस चीज का मेन कंसर्न था, काफी सारे कैंडिडेट्स का आया था कि एक्सटेंशन, एक्सटेंशन पीरियड, ठीक है, ये काफी सारे कैंडिडेट्स की प्रॉब्लम हो सकती है। इसकी वजह ये है, हो सकता है वो कहीं बाहर ड्यूटी करता हो, किसी अदर स्टेट में, हरियाणा में आना चाहता हो, GROUP-D ज्वाइन करना चाहता हो, हो सकता है रेलवे में वो डी ग्रुप में लगा हुआ तो आना चाहता है, या फिर किसी के एग्जाम हो सकते हैं, ठीक है, एग्जाम हो सकते हैं, कोई एकेडमिक कोर्स परस्यू कर रहा हो, ये सारी रीजंस हो सकते हैं, ठीक है ना। तो वो चाहता है कि वो एक एक्सटेंशन ले ले, ज्वाइनिंग में थोड़ा सा डिले कर दे ताकि उसके जितने भी काम है पेंडिंग है उनको वो फिनिश कर सके, ठीक है। तो इसके लिए देखो आपको एक्सटेंशन पीरियड मिल सकता है। ये रूल्स हैं जो हरियाणा सिविल सर्विसेज के रूल्स हैं 2016 के, उसके अकॉर्डिंग आपको एक्सटेंशन मिल सकता है। और एक्सटेंशन मिलने का प्रोविजन ये है कि आपको head of the department, head of the department के पास, हेड ऑफ डिपार्टमेंट, तो हेड ऑफ डिपार्टमेंट अभी GROUP-D का कौन है, DG HRD, human resource department में, तो ये डीजी उनके हेड है। तो आप यहां से वहां पे जाके एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करके एक्सटेंशन ले सकते हैं। जो एक्सटेंशन आपको मिलेगा अभी 30 दिनों तक आपको एक्सटेंशन मिल सकता है, उसके आगे का एक्सटेंशन सिर्फ कंसर्न्ड अथॉरिटी पे ही डिपेंड करता है, ठीक है। इसका अगर आपको मैं प्रोविजन दिखाऊं तो देखो ये है एचसीएस रूल्स है ये 2016 के, एक्सटेंशन ऑफ ज्वाइनिंग टाइम, ठीक है। जो कंपिटेंट अथॉरिटी है, मतलब हेड ऑफ द डिपार्टमेंट है, वो दे सकता है मैक्सिमम कितना, 30 डेज का, ठीक है, यानी एक महीने का एक्सटेंशन पीरियड आपको दिया जा सकता है। उसकी आगे अलग-अलग कंडीशंस दी गई है, ठीक है। तो head of the department competent है, और अगर 30 डे से ज्यादा तो एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट के पास पूरी अथॉरिटी है कि आपको वो डेज प्रोवाइड किया जाए, वो एक्सटेंशन टाइम प्रोवाइड किया जाए, ठीक है। तो ये आपने डीजी जो एचआरडी है वहां पे रीच आउट करना है, वहां पे जाके वो आपको प्रोसीजर बता देंगे कि कैसे आप एक्सटेंशन ले सकते हैं, ठीक है। इस तरह अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट मैं टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप पे दोनों पे शेयर कर दूंगा, आप वहां से इसको देख सकते हैं और रीड आउट कर सकते हैं पूरा का पूरा। जिसको भी किसी भी टाइप का डाउट है सर्विसेज को लेके, तो वहां से इन रूल्स पे वो पढ़ सकता है। कोई भी चीज अगर वो चाहता है इन फ्यूचर छुट्टी लेना, वो भी यहाँ पे पढ़ सकता है, भाई किस टाइप, किस टाइप की छुट्टियां होती है, सारे की सारी चीजें यहाँ पे, पेनल्टी, ऑफेंसेस, सबके सारी चीजें यहाँ पे जो एचसीएस रूल है उस वो खुद से पढ़ सकता है। काफी इजी लैंग्वेज है, ऐसा नहीं है कि किसी को जरूरत पड़ेगी आपको इस चीज को नरेट करने के लिए, ठीक है। तो ये थी एक स्मॉल वीडियो एक्सटेंशन पीरियड के लिए। अगर आपका कोई भी किसी टाइप का डाउट है या फिर एक चीज तो आप ये कर सकते हैं। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, देखो आप कर सकते हैं कि अपना एग्जाम पोस्टपोन कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको DG head of the department से परमिशन नहीं मिलती है तो आप अपना एग्जाम पोस्टपोन कर सकते हैं, नेक्स्ट टाइम दे लेना आप, या फिर उसको आप इवनिंग में शिफ्ट करवा सकते हैं, ठीक है ना। आप कुछ तरीका निकाल सकते हैं, तो ऐसे आप इन चीजों को कर सकते हैं मैनेज, ठीक है। तो अगर फिर भी अब भी आपका कोई डाउट बचता है तो let us know, comment section में कमेंट कर सकते हैं, या फिर आपकी कोई मेजर प्रॉब्लम है, मेजर इश्यू है, तो you can just reach out to us. आप हमारे टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। टेलीग्राम के ऊपर एक पब्लिक प्लेटफॉर्म है डिस्कशन का, जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसमें हर टाइप के कैंडिडेट है, वो अपनी अपना ओपिनियन या इन्फॉर्मेशन शेयर करते रहते हैं, ठीक है। तो आप वहां पे हमें ज्वाइन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में यही, बने रहिए और पढ़ते रहिए। This is all in this video, thank you.